तो साप का पर देखा गया है तो साथ यहां पर साप देखा गया है और हमारे गावं से एक किलो मिट्र दूर है तो आपको दिखाना चाहेंगे यह आप देख सकते हैं को मण सेंड बौवा जो कि कॉमन सेंड बौवा होता है बिना जर्वला साप होता है और श्याद बच्चा यह भी तो बने रहे हमारे वीडियो में और दिखा काड कर दिखाते हैं आपको कॉमन सेंड बौवा साप कुंएब से वस डेंग कुंए जा है कर दो दो पन तरों कि दो पुनला कि यंग करेद्ट कि यंग जो ज दो огрवआ अब नो क्काई हाँ यहांний हाँ आप शाप के इसको यहां से खोरदना श्टार्ट किया और इसमेने पैने पाना यहां बां की शाप लूर रूमल मुझे अख्रकर मुझे साथ गया है और ओर मैं आपके सामने निकाल і दिखाता हूं वैसे դो पिछ्षय वाला पैटन होता है वह भी i दिखाता है तो लग रहा। तो अभी तक हमारे एरिया में रशील वाइपर साब तो बहुत सारे हैं लेकिन अभी तक हमने रैस्कु निल यहां कि हैं अब आपके सामसें निकालकर दिखाते हैं Common Sand boa, यह Common Sand boa जो फूब फूरिसल वाय पर किसा आप के जिसापघ यसे इसे हिंदी में खुद्रा दूंबभा भी कह जाता है, क्योंकि इसकी पूच होती है वो थोड़ी खुद्री होती है इसलिए इसको खुदरा दूमबुग का आजाता है और ये बिना जहरवाला होता है इसमें किसी भी परकार का जहर नहीं होता है नोन पोईजन साप होता है और इसको हमारे राजस्तानी बासा में पिसंड्या साप भी बोला जाता है और ये काट भी लेता है और इसके काटने से कुछ नहीं होता और यह जो दुमुही साफ होता है जिसको हम दम्मी साफ बोलता है जिसका दोब्ब होते है उसी की परजाती से यह साफ है तो इसको हम ले जाकर जंगल में रिलिज्च करेंगे तो बने रहे हैं मरसाथ और साथियो इस साब को भी हमने आपर रिजिच करने के लिए लाए है जो अभी थोड़ी देर पहले हमने इसको रेस्क्यू किया था और अगर आपने हमारे यूटूब चैनल सस्क्राइब निकिया तो मारे यूटूब चैनल सब्सक्राइब कर ले ताकि हर एक वीडियो की इसमें तो इसको भी आपर रिलीज करते हैं और साथियो कभी भी हमें देखकर साब को पकड़ने की कोशिश ना करें और ना ही किसी को पकड़ने दें इसी के साथ जय हिन जय भारत जय भीम जय स्रीराम